सब्सक्राइब करें हमारा चैनल पर एंहेंसिंग और नॉलेज और प्रेस्ट बेल आइकन फॉर लेटेस्ट अपडेश अपडेश्ट हेलो फ्रेंट्स वेलकम ट्योर चैनल कैटली सोनी अंडिस इस सोनी सिंग फ्रेंट्स एक्चुली में जो आप लोगों ने मुझसे बीपीएस्ट के वारे में पूछा था उसका सारा डीटेल मैं लेकर आई हूं फॉर्म किस तरह से फिल करना अगर आप लोग चाहें तो मैं व सुल्क भुकतान का जो डेट है वो 31 हो गया है 31 अगस्त अपलाई का जो डेट है वो साथ सप्टेμबर हो गया है 7 सप्टेμबर तक आप कर सकते यह डेट जैसे कि आप लोग जानते भी होंगे और बाकी जो कोशन्स आप मुझसे कर रहे हैं कि हम लोग कौन सा सब्जेक्ट क पर कैसे करें उस तरह का जो कोश्चन्स है तो सबchten सब्सक्राइब किस तरह से हैं कि स्क्रीन! मिज गए इस सब्सक्राइब से में मैक्सिमम एज क्या हैク Бог् देख लीजिए process अब उसके बाद आए हमनों बात करते हैं कि आप लोग को subject क्या select करना चाहिए जैसे कि जानते हैं यह PT है और PT में ही mains के लिए भी आप लोग को अपना subject, optional subject देना परेगा GS two parts में रहता है 300 and 300 वो आपको करना है उस पे तो fully command चाहिए आपको उसके बाद जो optional subject हैं वो लेने में जो mistake अप लोग कर जाते हैं वो आपको नहीं करना है मैं इसके बाद में थोड़ डीटेल से बताना चाहूंगी क्योंकि BPSC, UPSC का जो exam student दे रहे दो तरह के candidates होंगे हमारे पास अभी एक तो जो old वाले जो कि already अपना subject select कर चुके हैं तो उनको subject choose करने में थोड़ा problem हो रहा होगा मैं आपको बस एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगी कि आप वही subject select कीज़े जिस पे आपका fully command हो जिस subject को आप समझते हों यहाँ पे जो exam है वो आपकी समझदारी का है आप किस subject को कितने अच्छे से समझ सकते हैं हो सकता है कि honors जो है आपने किसी और paper में किया है और आप किसी और subject को जो है बहुत अच्छे से समझ सकते हैं तो आप optional में वो subject को दें दूसरी बात अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आ रहा है कि किस सब्जेक्ट से जाना चाहिए तो जो graduation में आपने honors में रखा है वही subject लीजे क्योंकि उस पे कुछ नहीं भी जानते हुए भी आप थोड़ा बहुत तो जानते ही होंगे तो बोला जाता है ना कि कुछ नहीं होने से अच्छा थोड़ा सा होना है तो इसलिए आप graduation ले लिजेगा अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है otherwise आप अपने आपको अच्छे से समझ सकते हैं कि कौन सा subject लेना चाहिए किस subject पर आपको interest है किस subject को आप अच्छे से समझते हैं तो वह आप select कर सकते हैं दूसरी चीज अगर आपने BPSC और UPSC दोनों के लिए रेडी हो रहे हैं तो आप एक ही subject को लेकर के चलें दो तीन subject लेकर के confused ना हो कि इसको भी कर लेते हैं उसको भी कर लेते ऐसा ना करें आप वैसे ही subject, optional subject को चूज करें जिस पे आप command है और जिसको आप समझना चाहते हैं उसी को आगे continue भी करें तब जाकर कि आपको उस पे fully command हो जाएगा और आपका crack होने का BPSC चांसे सोगा या UPSC भी तो optional subject चूज करने का बस advice यही दूँगी कि जिस subject पे आपको ज़्यादा command है उसी को select कीजिए Otherwise अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो graduation में जो subject आपके थे वो subject आप select कर सकते हैं तो यह थे subject selection से regarding बाते number of vacancies आप देख चुके हैं registration date आगे हो चुका है आपको अभी यह समझना है कि आपको GS पे fully command चाहिए GS पे अगर आप command कर लेते हैं तो जाकर के आपका fully command जो की next to impossible होता जीएस पे बट इस नॉट impossible तो आप उसको कर सकते हैं वो अगर हो जाएगा तो 100% रहेगा कि आप BPSC जो है crack कर लेंगे तो friends यह BPSC के regarding है इसके बाद आप लोग comment में मुझे बताइए कि और आप क्या जानना चाहते हैं तो उसके regarding में और भी questions और भी कुछ इसके deeply लेकर क्या आप लोग के लिए आउंगी अगर आपको नहीं समझ मैं तो history हो, geography हो, civics हो, commerce हो, कोई भी subject के बारे में आप है उसके बारे में हमनों detail में classes भी करेंगे, BPSC का भी class में start करने वाले हूँ, night में class होगा, अभी नहीं, after रक्षा बंधन हम लोग ये BPSC के classes start करेंगे, फिलाल इसके regarding कोई भी questions आपके mind में है तो मुझे question कीजिए, मैं आप लोग को बताऊंगी, अगर आप form fill करने में problem हो apply करेंगे, ति तीन दिन का process है, तो अच्छे से कीजिएगा, mistake मत कीजिएगा, बहुत लोग mistake करके भी ये मौका चुक जाते हैं, तो friends ये था, आपके बहुत सारे questions के लिए ये वीडियो, I hope कि आप satisfied हो, अगर ऐसा है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे like कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और जितना हो सकता है अतना share कीजिए, फिर मिलते हूँ दूसरे वीडियो के साथ, आपके और भी कुछ questions के साथ, तब तक के लिए have a nice day.